Dosto Agar aapke phone ka storage बार बार जल्दी फुल हो जाता है और आप इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, भाई मैं अपने फ़ोन में ज़्यादा कुछ रखता भी नहीं हूँ, ना ही फ़ोटो ना ही वीडियो ना ही ऑडियो, फिर भी मेरे फ़ोन का स्टोरेज है ना वो फुल ही रहता है। और पता है इस प्रॉब्लम को कई लोग फेस कर रहे हैं। तो इसी प्रॉब्लम को लेकर मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के पूरा का पूरा स्टोरेज खाली कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, उसके लिए आपको कुछ भी डिलीट नहीं करना है, ना ही फोटो ना ही वीडियो ना ही ऑडियो ना ही कुछ भी आपको अपने फ़ोन से डिलीट करना है। फिर भी आप अपने फ़ोन से पूरा का पूरा स्टोरेज खाली कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया settings करना होगा जो कि हिडन सेटिंग होता है, जो कि आपको खुद से अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना होगा। तो वह settings कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर यूज करना है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप मत कीजिएगा। चलिए उस settings के बारे में जानते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए दोस्तों हम बताते हैं कि आप बिना कुछ डिलीट किए आप अपने स्टोरेज को पूरा का पूरा खाली कर सकते हो। कैसे करना है दोस्तों, सब कुछ इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको अपने फोन के प्ले स्टोर के अंदर आ जाना है। जब प्ले स्टोर के अंदर आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपका प्रोफाइल लोगो है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए एक सेटिंग मिलेगा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है मैनेज। मैनेज पे आपको क्लिक करना है। जब मैनेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा इंस्टॉलेट का, इंस्टॉलेज पे आपको क्लिक है। यहाँ इंस्टॉलेट, यहाँ नोट इंस्टॉलेट का ऑप्शन है। जब नोट इंस्टॉलेट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो आपने अपने फोन से एप्लीकेशन को रिमूव कर दिया है, डिलीट कर दिया, वो भी एप्लीकेशन आपके फोन के अंदर अभी है। आप देख सकते हैं ये फोन के एप्लीकेशन हम अपने फोन से डिलीट कर दिए, वो एप्लीकेशन है। तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर के अंदर ये स्टोरेज को आपको फुल करके रखा हुआ, आप जब से फोन लिए होंगे आप हो सकता है डेढ़ सौ दो सौ एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन से रिमूव कर दिए होंगे और उसे डिलीट कर दिए हो। आपके फ़ोन के होम स्क्रीन से तो वो एप्लीकेशन डिलीट हो जाता है, पर आपके प्ले स्टोर के अंदर ये स्टोरेज को फुल करके रखता है। इसको आपको सेलेक्ट करना है। देखिए हम एक एप्लीकेशन को सेलेक्ट किए तो यहाँ पे उन्नीस एम बी जगह फ्री हो रहा है, दूसरे एप्लीकेशन को तो यहाँ तैंतीस एम बी, तीसरे। तो इसी तरीके से दोस्तों आप जितना एप्लीकेशन होगा सारे सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे डिलीट है, डिलीट पे आप रिमूव कर देना है। जब रिमूव कर देंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको पहला सेटिंग करना है, यहाँ से आपके फ़ोन का स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा खाली हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप होता क्या है ना कि हम सबके फ़ोन के अंदर यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं, पचास साठ ये एप्लीकेशन होते हैं और ये एप्लीकेशन हमारे फ़ोन के बहुत सारे जब जिस समय आप डाउनलोड करते हैं ना, उस समय एप्लीकेशन का साइज छोटा होता है, बीस एम बी पचास एम बी का एप्लीकेशन होता है। जब इसका यूज करना इस्तेमाल कर देते हैं तो इस एप्लीकेशन का साइज जो है ना वो बड़ा हो जाता है। तो इसको आपको करना क्या होगा दोस्तों, देखिए इसको आपको करना क्या होगा, इस एप्लीकेशन को ऊपर आपको ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऐप इन्फो का सेटिंग है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टोरेज का ऑप्शन है, स्टोरेज पे क्लिक करना है। जैसे स्टोरेज पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आठ सौ अट्ठासी के बी में ये, ये हमारा एप्लीकेशन के बी में जगह फुल करके रखा है। तो आपको यहाँ पे क्लियर कैच कर देना है। ऐसे क्लियर कैच करेंगे तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर आपको दूसरे एप्लीकेशन को लेना है। तो चलिए हम दूसरे एप्लीकेशन पे ऐप इन्फो करते हैं और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए स्टोरेज पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए ये दो सौ सोलह के बी। तो इस तरीके से दोस्तों आपके हर एप्लीकेशन आपका जो है ना स्टोरेज को फुल किया होगा। तो यहाँ पे दूसरा सेटिंग कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है। उसके बाद आपको तीन नंबर का जो सेटिंग है दोस्तों वो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। होता क्या है दोस्तों, आपको उसके लिए आपको करना क्या, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आना है। जब सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है दोस्तों एडिशनल सेटिंग, ठीक है। एडिशनल सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है डेवलपर ऑप्शन। ये आपके फोन में पहले से नहीं होता है दोस्तों, इस सेटिंग को ऑन किया जाता है। इसको ऑन करने के लिए दोस्तों आपको हम बता देंगे कि कैसे आप ऑन करेंगे। इसके लिए दोस्तों आपको अबाउट फोन के अंदर जाना पड़ेगा और अबाउट फोन में जाने के बाद बिल्ड नंबर पे सात बार आपको टैप करेंगे, सात से आठ बार, तो ये डेवलपर ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको आ जाना है अपने फोन के डेवलपर ऑप्शन के अंदर और डेवलपर ऑप्शन के अंदर जब आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है force allow apps on external storage. देखिए आपके स्टोरेज के बारे में ये सेटिंग है। इस सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होता है। इस सेटिंग को सिर्फ ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन करके दोस्तों आपके फोन के अंदर क्या करना है, जहाँ पे एक मेमोरी कार्ड लगाते हैं, जहाँ पे सिम कार्ड लगाते हैं, वहाँ पे एक मेमोरी कार्ड लगा देना है। जब मेमोरी कार्ड लगा देंगे तो आपके फोन के जितने भी ये एप्लीकेशन है पचास साठ, ये सारे मेमोरी कार्ड में आ जाएंगे, जिससे आपके फोन के स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा फ्री हो जाएंगे। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये तीनों सेटिंग को कर लेते हैं ना तो आपके फ़ोन का पूरा का पूरा स्टोरेज खाली हो जाएगा। ना ही आपको फ़ोन से फोटो डिलीट करना पड़ेगा, ना ही वीडियो डिलीट करना पड़ेगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो।